हम बनाएँगे हेल्दी ब्रेकफास्ट। इस रेसिपी को आपने ना देखा होगा और न ही अभी तक बनाया होगा। यकीन मानिए, बच्चों ने एक बार खाया ना तो बार बार बनवाएँगे। मेरे चैनल में नई नई रेसिपी आती रहती हैं। मुझसे जुड़ना चाहते हैं तो indian's kitchen queen को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा, वो भी फ्री में। आइए रेसिपी को शुरू करते हैं। तो हमने ये रेसिपी स्वीट कॉर्न से बनाकर तैयार किया है। हमने मीडियम साइज़ के तीन भुट्टों को लिया है। आपको जितने भी बनाना है अपने हिसाब से क्वांटिटी तय कर सकते हैं। दाने बहुत ज़्यादा सॉफ्ट हैं और कुछ corn थोड़े से मोटे दाने के हैं, तो आपको इन दानों को निकाल लेना है। तो हाथों से भी दाने निकाल सकते हैं या फिर नाइफ से ना इसकी एक लाइन आप निकाल लीजिए और फिर आसानी से दानों को छील करके आप निकाल सकते हैं। इनमें रेशे वगैरह रहते हैं, पानी डाल करके धुल लेंगे तो साफ़ हो जाएँगे। हेल्दी ब्रेकफास्ट बनाने के लिए corn के साथ मूंग भी ऐड करेंगे, तो जितनी corn है उसे आधी आप मूंग ऐड कर सकते हैं। चाहे तो मूंग दाल का भी इस्तेमाल कर लीजिए, धुले वाली या छिलके वाली। पर हमने ना मूंग ऐड किया है तो इसके छिलके नहीं निकाला है। दो तीन घंटे पहले फुलाने रख देते हैं तो ये बढ़िया से फूल कर तैयार हो जाते हैं। अब ग्राइंडिंग जार लेते हैं और दोनों को पीस कर तैयार कर लेंगे। वीडियो को पूरा देखना है, कुछ ट्रिक्स बताए हैं जिससे आपके चीले बढ़िया बन करके तैयार होंगे। आप देख सकते हैं कितना बढ़िया पेस्ट बन करके तैयार हुआ है। इसे एक बाउल में निकाल लेते हैं। ग्राइंड करने के बाद कितना स्मूदी पेस्ट बनकर तैयार हुआ है, आपको भी इसी प्रकार का पेस्ट बनाकर तैयार करना है। अब हमने कुछ चीज़ें चॉप्ड करके ऐड किया है। दो मीडियम साइज़ के ऑनियन, चार ग्रीन चिली, आठ से दस गार्लिक और एक टुकड़ा जिंजर का। सभी चीज़ों को हमने चॉप्ड किया हुआ है। यहाँ पर हमने जो ऑनियन को चॉप्ड किया है ना, एकदम बारीक बारीक, जो बच्चे नहीं खाते हैं ना उन्हें पता ही नहीं चलेगा कि इसमें ऑनियन है या नहीं। अब कुछ मसाले भी ऐड करती हैं, तो one teaspoon red chilli powder, turmeric powder, two teaspoon coriander powder, one teaspoon cumin seeds. दो टमाटर हमने चॉपर में ही तैयार किया है। आप ज़्यादा खट्टा पसंद करते हैं तो दही, आमचूर पाउडर या नींबू के रस का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। हींग का टेस्ट पसंद करते हैं तो उसे भी ऐड कर सकते हैं। वन टीस्पून गरम मसाला। और अब सबसे ख़ास चीज़, दो कप, ये मीडियम साइज़ का कप है, इसमें मैंने दो कप गेहूं का आटा लिया है। इससे ना बाइंडिंग बहुत अच्छी आती है। आप चाहें तो बेसन भी इस्तेमाल कर सकते हैं, पर बेसन से इतनी अच्छी बाइंडिंग नहीं आएगी। अपने स्वादानुसार नमक डाल देंगे और हरी हरी धनिया की पत्ती, इससे ना टेस्ट दो गुना हो जाएगा। अब इसमें कुछ सब्जी वगैरह ऐड करना चाहें तो उसे भी आप ऐड कर सकती हैं। अब अच्छे से सभी चीज़ों को मिक्स कर लेंगे। इसका बैटर थिक कंसिस्टेंसी का रहता है, तभी परफेक्ट चीले या फिर पैनकेक बनकर तैयार होते हैं। आप एक चीला को ट्राई कीजिए, अगर अच्छे से निकल रहा है तो ठीक है, वरना थोड़ा सा आटा और भी ऐड कर सकती हैं।
हमने नॉनस्टिक तवे का उपयोग किया है। आप लोहे के तवे पर भी चीला बनाकर तैयार कर सकते हैं। ऑयल से ग्रेस करेंगे। बड़ा है तो एक ही चम्मच इसमें बैटर डालेंगे, छोटा है तो आप एक से डेढ़ चम्मच भी इसमें ज़्यादा बैटर को ऐड कर सकते हैं। गोल गोल फैलाएंगे और इसे ज़्यादा बड़ा नहीं बनाना है, ज़्यादा बड़ा बनाएंगे ना तो ये टूटने लगेगा। लोहे के तवे पर बनाते हैं तो ज़्यादा ऑयल का यूज़ करना पड़ता है। नॉन स्टिक तवे पर बनाएंगे तो थोड़ा सा कम ऑयल यूज़ होता है। बढ़िया सा गोल बना देंगे इसे और जब ऊपर से थोड़ा सा सूख जाएगा तवे को थोड़ा सा टेढ़ा करेंगे। तवे के किनारे पे जो ऑयल है चीले पर आ जाएगा या वन टीस्पून के जितना ऑयल हम फैला सकते हैं तो किनारे छोड़ देगा। और इस प्रकार के झारे से किनारे बिल्कुल आराम आराम से निकालेंगे ताकि चीला टूटेगा नहीं। पलट देंगे। आप देख सकते हैं कितना बढ़िया चीला सेक करके तैयार हुआ है। फिर से पलट देंगे। एक दो बार पलट करके सेक सकते हैं। क्रिस्पी होने के बाद प्लेट में निकाल लेंगे। आप कहेंगे कि चिल्ला सही शेप का नहीं है तो इसे परफेक्ट शेप देने के लिए हम कटर का इस्तेमाल करेंगे। तवे पर ऑयल को फिर से लगाएंगे। कटर को रखेंगे, एक चम्मच के जितना बैटर को डालेंगे। बैटर को कम यूज़ कीजिए, थोड़ा सा फैला दीजिए, सही सेव आ जाएगा। थोड़ा सा टैप कर दीजिए, कटर को आगे पीछे कर दीजिए। बैटर कटर को छोड़ देगा। वन टीस्पून ऑयल डाल दीजिए। अब कटर को निकाल सकते हैं। पलट दीजिए। यहाँ पर कितनी आसानी से ये पेन केक बन गया, छोटा सा सही शेप का। इसको साइड कर दीजिए और तवा बड़ा है तो एक और बनाकर तैयार कर लीजिए। जब दोनों बढ़िया से सिक जाए तो इनको प्लेट में निकाल लीजिए। इन तरीकों में आपको जो भी अच्छा लगे ब्रेकफास्ट बनाकर तैयार कीजिए। हमने टमाटर की चटनी खीरे के साथ इस रेसिपी को ट्राई किया है। आप अपनी मनपसंद चटनी सॉस या दही के साथ रेसिपी को ट्राई कर सकते हैं। इस रेसिपी को ऑल टाइम एंजॉय कीजिए, बहुत ज़्यादा पसंद आने वाली है। फिर मिलते हैं अगली रेसिपी के साथ। Bye bye.